Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो आज जो टॉपिक है वो आपका बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वो क्यों इम्पोर्टेंट है वो मैं स्टार्टिंग में ही आपको बता देती हूँ कि लास्ट ईयर आपका जो एग्जाम में एक क्वेश्चन आया था और वो क्वेश्चन था आपका एनोरेक्सिया नरवोसा, ठीक है, जो कि इटिंग डिसऑर्डर था, भोजन संबंधी विकार था। तो वहाँ हमें इस वर्ड का मतलब ही नहीं पता था कि ये क्वेश्चन जो है वो कहाँ से आ गया था। लेकिन ये क्वेश्चन और इसके अलावा इससे संबंधित और भी विकार होते हैं जो कि व्यवहार संबंधी होते हैं, वहां से भी प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से आपको इस चीज़ को सुनना है। चलिए, बालक के व्यवहार संबंधी मनोवृत्तियां जो कि शैशवावस्था, बाल्यावस्था या किशोरावस्था इसमें पाई जाती है। फर्स्ट जो डेफिनेशन है सिगमंड फ्रायड की, तो चलिए सिगमंड फ्रायड क्या कहते हैं व्यवहार संबंधी मनोवृत्तियों के बारे में। वो कहते हैं कि बच्चा जो है वह वयस्क का माता पिता है। The child is the parents of the adult. बच्चा जो है वो वयस्क का माता पिता है, यानी कि बच्चा जो है वो बड़ों से ऐसे काम करा लेता है जो कि एक बच्चों को भी करने चाहिए, यानी बच्चा जो है वो बड़ों से भी कार्य करा लेता है हर चीज, ठीक है। तो सिगमंड फ्रायड जो है उनकी डेफिनेशन में ये कहा गया है कि बच्चा वयस्क का माता पिता है। चलिए, यहाँ पर कुछ विध्वंसकारी व्यवहार होते हैं, यानी कुछ मनोवृत्तियां होती हैं जो शैशवावस्था, बाल्यावस्था या किशोरावस्था में पाई जाती हैं। इनको हम दो भागों में बांटते हैं, विरुद्ध आज्ञाकारी विकार या आचरण विकार। अब विरुद्ध आज्ञाकारी विकार जो है वो 3 से 7 वर्ष की अवस्था में पाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने छोटे बच्चे देखे होंगे तो अगर उनको कहा जाता है कि बेटा ये नहीं करना है तो वो पक्का उस चीज को करते हैं, ठीक है। उनको कहा जाता है कि ये चीज को नहीं लेके आना है तो वो उस चीज को पक्का लेके आएंगे, ठीक है। तो यही होता है विरुद्ध आज्ञाकारी विकार, यानी उनके अंदर ऐसा विकार जो है वह पाया जाता है जो उन्हें पता ही नहीं होता है, इसीलिए वह आज्ञा की अवहेलना करते हैं। नेक्स्ट है आचरण विकार। अब यह विकार जो है वो 11 से 15 वर्ष की अवस्था में पाया जाता है। इसमें कुछ भी जो आचरण संबंधी चीजें होती हैं वह बालक करने में असमर्थ होता है। तो कुछ व्यवहार संबंधी विकार ऐसे होते हैं जो बच्चों को पता ही नहीं होते हैं, फिर भी उनमें पाए जाते हैं। चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हम भोजन संबंधी विकार से पहले देखते हैं व्यवहार संबंधी विकृतियां। फर्स्ट है ADHD, जिसकी फुल फॉर्म है attention deficit hyper activity disorder, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म जो है वो आपको याद रखनी है, ध्यान दुर्बलता या अति सक्रियता मनोवृत्ति इसे हिंदी में कहते हैं। अब ऐसा बच्चा जो होता है जिसमें यह विकृति पाई जाती है व्यवहार संबंधी, उसमें स्थिरता में कमी होती है, ध्यान में कमी होती है, ठहराव की कमी होती है।
एक बच्चे को अगर देखते हैं तो वो एक जगह टिककर नहीं बैठता है, या उसको अगर कोई चीज़ बताई जाती है तो वो ध्यान से बिल्कुल नहीं सुनता है या ध्यान ही नहीं दे पाता है। तो ये एक तरह की विकृति होती है, डिसऑर्डर होता है जो उसे नहीं पता होता है, क्योंकि हर बालक जो है वह कभी ना कभी तो बैठता है और कभी ना कभी बात को सुनता भी है, लेकिन ये जो बालक होता है ये अटेंशन ही नहीं दे पाता है और इसके अंदर एक्टिविटी जो होती है वो इतनी ज़्यादा होती है कि वह एक जगह टिक कर ही नहीं बैठता है। ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है ADHD। Next है ऑटिज्म यानी स्वलीनता। नाम से ही स्पष्ट है, यानी कि स्वयं में लीन रहना। यह बच्चा जो है वो अकेला रहना पसंद करता है। यह किशोरावस्था में देखने को मिलती है। समाज से अपने आप को दूर कर लेगा, स्वयं में ही खोया रहेगा। किसी से अगर उसे नजरें मिलाने को कहा जाए और बात करने को कहा जाए तो वह भी यह करने में असमर्थ होता है और किसी से भी बात नहीं कर पाता है। यहाँ एक नोट है, विश्व ऑटिज्म दिवस जो कि 2 अप्रैल को मनाया जाता है। इसे आप बहुत अच्छे से याद रखिएगा। विश्व ऑटिज्म दिवस जो है वो 2 अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट मनोविकृति जो है वह है अलगाव दुश्चिंता मनोविकृति, यानी नाम से ही देखिए सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर। सेपरेट यानी सेपरेशन यानी कि किसी से अलग कर देना। अगर किसी बच्चे को उसकी बहुत प्रिय वस्तु, प्रिय स्थान या किसी प्रिय व्यक्ति से अलग कर दिया जाता है तो उसमें ये डिसऑर्डर जो है वो जन्म लेता है। जैसे कि अगर कोई बालक जो है उसकी छोटा बालक है, अगर उसकी कोई डॉल जो है वह उससे दूर कर दी तो वह उस चीज को नॉर्मल तरीके से बिहेव नहीं करेगा, वो एबनॉर्मल तरीके से बिहेव करेगा। कुछ बच्चे जो हैं वो तो बात मान जाएंगे, लेकिन जो बिल्कुल नहीं मानेगा और पूरे घर की ऐसी इधर से उधर हर चीज को बिखेर देना, ये सब जो परेशानी वो क्रिएट करता है तो यह एक डिसऑर्डर होता है। और अगर हम किशोरों की बात करते हैं तो उनकी जो प्रिय स्थान है, प्रिय व्यक्ति है, उनसे उनको अलग कर दिया जाता है तो वह इस दुश्चिंता का शिकार हो जाते हैं। अब उनसे कोई भी कार्य जो है वो नहीं हो पाता है। तो ये भी क्या है, एक तरीके का डिसऑर्डर है। अब हम आते हैं कि हमारी भोजन संबंधी विकृतियां यानी इटिंग डिसऑर्डर, जहां से आपका एग्जाम में क्वेश्चन आया भी था। यहाँ तीन जो विकृतियां हैं वो हमको पढ़नी है, एनोरेक्सिया नरवोसा, बुलिमिया नरवोसा और बिंज या बीजिंग इटिंग डिसऑर्डर। चलिए, एनोरेक्सिया नरवोसा जो है वो विशेषकर लड़कियों में पाया जाता है, मतलब लड़कों में भी पाया जाता है लेकिन विशेषकर लड़कियों में पाया जाता है। ये जो बच्चे होते हैं ये अपने वेट को लेकर बहुत टेंशन में रहते हैं, यानी कि हमेशा ही अपने बॉडी को देखते रहते हैं कि हमारा वजन जो है कहीं बढ़ ना जाए। खुद इतना पतले होते हैं फिर भी अपने जो खाना है उसको देखकर इतना परेशान होते हैं कि हमेशा भूखा रहना इनको पसंद होता है। कई बार तो ये खाने को लेकर झूठ भी बोल देते हैं कि हाँ हमने खाना खा लिया है, यानी पतले होते हैं फिर भी इनको वेट को लेकर जो है वो परेशानी होती है। तो एनोरेक्सिया नरवोसा के अंदर ये लक्षण पाया जाता है। नेक्स्ट है बुलिमिया नरवोसा।
यह जो डिसऑर्डर होता है यह भी किशोरों में ही पाया जाता है। वजन से चिंतित होता है। इसमें या तो कभी भोजन बहुत ज़्यादा कर लेगा या बहुत कम कर लेगा, यानी कि यहाँ जो बैलेंस है वो नहीं होता है उसके अंदर। और अगर उसने ज़्यादा खाना खा भी लिया है तो जब तक खाना खाता है कि जब तक उसे परेशानी ना हो जाए, उसके बाद वह जानबूझकर उल्टियां भी करता है और कई बार तो वो दवा भी लेता है। तो इन दोनों में अंतर ये है कि एनोरेक्सिया नरवोसा में वो खुद पतला है फिर भी वेट को लेकर उसको दिक्कत है और वह खाना नहीं खा रहा है। और बुलिमिया नरवोसा में क्या है, या तो वो इतना ज्यादा खा रहा है तब भी उसे नहीं पता चलता है और या बहुत ज्यादा कम कर रहा है, यहाँ पर बैलेंस जो है वो नहीं बैठाता है। नेक्स्ट है बिंज इटिंग डिसऑर्डर। इसमें क्या होता है, इसमें कई बार आपने बहुत मोटे जो है वो लोगों को देखा होगा जिनका वेट जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, देखने में भी उनका मोटापा जो है वो देखते ही बनता है कि हाँ ये जो है कितना मोटा है, लेकिन अगर उनसे खाने की बात की जाएगी तो वो बिल्कुल खाना कम नहीं करते हैं, वो ऊपर से ज़्यादा खाना जो है वो खाने में लगे रहते हैं, जब तक खाते हैं जब तक कि उनका पेट खराब ना हो जाए, ठीक है। तो उनको वेट की बिल्कुल भी चिंता नहीं होती है। तो ये एक डिसऑर्डर होता है जो कि ईटिंग संबंधी होता है, ठीक है। इस चीज को आपको याद रखना है। तो आज हमने इटिंग डिसऑर्डर और बिहेवियर डिसऑर्डर जो है वो पढ़े हैं और यहाँ से आपके प्रश्न जो है वो एग्जाम में जरूर आता है, हर बार आता है, तो आपको इसको बहुत अच्छे से ध्यान से पढ़ना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.